नमस्कार, सफ़र सच में आप सबका स्वागत है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ झारखंड के हजारीबाग ज़िले में और इस वक्त मेरे साथ मौजूद है झारखंड के toper topper student मेरे साथ मौजूद हैं जिनका नाम प्रिया है। सबसे पहले सफ़र सच में आपका स्वागत है।
Thank you sir.
इस वक्त आपको कैसा महसूस हो रहा है? आपने पूरे राज्य में टॉप किया है, अपने पूरे राज्य में नाम अपना रोशन किया, अपने परिवार का, अपने डिस्ट्रिक्ट का, अपने समाज का, कैसा महसूस कर रहे हैं आप?
बहुत अच्छा महसूस कर रहे हैं, सब फैमिली वाले भी बहुत खुश है।
आप किस लेवल तक अपना मेहनत को किए जिसकी वजह से आज परिणाम इस तरह से देखने को मिला आपके गार्जियंस को, आपके चाहने वालों को?
मेहनत तो मायने रखता है कि कितना कंटिन्यूअस पढ़ाई की है सब्जेक्ट्स के बारे में, कितना ये नोट्स वगैरह जो प्रोवाइड किया गया उसको कितना डीपली कंसेप्ट वगैरह को अंडरस्टैंड किया, उससे मेंटेन रखता है।
कहीं ना कहीं जिस तरह से आप मेहनत की होंगी, उन आने वाले जो छात्र हैं एलेवेंस के हों या फिर जितने तमाम आपसे जूनियर छात्र हो, उन सबको आप कैसा संदेश देना चाहेंगे कि किस तरह से मेहनत करें और कैसे आगे बढ़े?
संदेश ये मिले मिलना चाहिए कि अभी स्कूल और कॉलेज में अगर है तो जो फैसिलिटी या जो कंसेप्ट और जो नोट्स वगैरह प्रोवाइड किया जा रहा है स्कूल या कॉलेज की तरफ से, उसको स्टडी करें और क्वेश्चंस वगैरह को देखते रहें और बस स्टडी करते रहें और जिस चीज़ में मन लगता है केवल उस सब्जेक्ट को चुनें और आगे उसी से अपना फ्यूचर ये तय करें।
आपका क्या सपना है? आगे आपने टॉप किया, इतने लेवल पे, इतने बड़े लेवल पे नाम आपने किया, आपका आपका आगे सपना क्या? I S, I P S क्या बनना चाहती है आप?
डॉक्टर बनना चाहती हूँ।
डॉक्टर बनना चाहती, तो नीट का प्रिपरेशन करना होगा।
हाँ।
सर आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम मुनीश्वर नारायण हुआ।
सर आप कैसे देख रहे हैं, आपकी बेटी पूरे राज्य में अव्वल आई है, प्रथम आई है, आपको कैसा महसूस हो रहा है?
बहुत अच्छा महसूस हो रहा है सर, बहुत।
और बहुत अच्छी बात है, बट बहुत सारे ऐसे गार्जियंस होते हैं जो कि चाहते हैं कि बेटी है तो कहीं ना कहीं उसको कम पढ़ाया जाए, बेटी मायके चले जाएगी, ससुराल चले जाएगी, उन सब गार्जियंस को आप क्या संदेश देना चाहते हैं?
नहीं, इस टाइप का तो कोई मैटर गार्जियन के माइंड में भी नहीं आना चाहिए कि बेटी और बेटा में कोई फ़र्क नहीं समझना चाहिए, ठीक है।
जी
बेटी आज के डेट में तो बच्चों से भी, बेटे से भी ज़्यादा जैसे बढ़ कर के चढ़ बढ़ के काम कर रही है। तो हमारा भी व्यू यही है कि बेटी भी हमारी अच्छा कर की तो ये हम लोगों का जैसे कि ज़्यादा बहुत खुशी की बात है, बहुत अच्छा महसूस हो रहा है कि बेटी हमारी अच्छा की है और इसे बराबर इम्प्रूव भी करते रहते हैं कि बेटी हमारी अच्छा करे और पढ़ाई लिखाई में थोड़ा ज़्यादा ध्यान दिया करो। ऐसा नहीं कि कोई दूसरे काम का तो यहाँ कोई ये है नहीं लायबिलिटी, जो भी मेंटेन करते हैं एजुकेशन से, तो एजुकेशन में अच्छा व्यू बना करके शुरू से रखे हुए हैं।
जी बिल्कुल, जैसा कि बहुत सारे गार्जियंस होते हैं कि बेटी है चलो इसको नहीं पढ़ाएंगे, या बहुत कुछ होता है ऐसे सोशल मिलने को सामाजिक ताना मिलता है कि बेटी होकर के कैसे आगे बढ़ाया जाए, कैसे पढ़ाया जाए, बेटी तो मायके चली जाएगी कल को। तो उन सब गार्जियन को जो कि झारखंड की बेटी टॉप की है, उनके पिता का कहना है कहीं ना कहीं बेटी को भी छूट मिलना चाहिए। जिस तरह से बेटों को हम लोग पढ़ाने में छूट देते हैं, उस तरह से कहीं ना कहीं बेटी को भी छूट मिलना चाहिए। माता जी, आपका नाम क्या हुआ?
मुन्नी देवी है मेरा नाम।
जी, आपको कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खुशी हमको हो रहा है।
कहीं ना कहीं जिस तरह से आपकी बेटी toper की है, तो उन सभी माओ को आप क्या संदेश देना चाहेंगे? जो करोड़ों माएँ हैं, करोड़ों माएँ देखेंगी आपको, सुनेंगे, उन सब माएँ को आप क्या कहना चाहते हैं?
उस समय फ़र्क नहीं समझना चाहिए बेटा बेटी में, बेटा बेटी सब एक ही होता है। और बेटी को भी मैं ये नहीं कि बेटी को इसको कम पढ़ावें, बेटी को भी पढ़ाने से देखिए आज यहाँ तक पहुँची है।
जी आ, सर आप क्या काम करते हैं?
हम जीवन बीमा, भारतीय जीवन बीमा अभी करते हैं और कुछ प्राइवेट काम भी करते हैं साइड से।
जी, कह सकते हैं आप एलआईसी एजेंट हैं, है ना?
जी।
और भी हमारे साथ बच्ची की गार्जियंस हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे। सर आपका नाम क्या हुआ?
सुरेश प्रसाद वर्मा हुआ सर मेरा नाम।
आ, जी सर, आप क्या करते हैं सर?
मैं लेक्चरर हूँ।
कहाँ पे लेक्चरर हैं सर, कौन से कॉलेज में?
मैं बी डी जायसवाल कॉलेज झुमरा में लेक्चरर हूँ सर।
सर जिस तरह से आपकी भतीजी ने पूरे झारखंड में टॉप की है, उन तमाम एक लेक्चर लेक्चरर होने के नाते उन तमाम गार्जियंस को, उन तमाम स्टूडेंट्स को आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं जितने भी स्टूडेंट्स हैं मैं उनको सलाह दूंगा कि आप प्रिया की तरह कंसिस्टेंटली आप रेगुलर स्टडी करें, मेहनत करें, है ना। Labour is the key of success ये कहा जाता है और आप लेबर करते रहें, कंटिन्यूअस लेबर करें, कॉन्सेप्चुअल स्टडी करें।
बिल्कुल।
चूँकि साइंस अगर पढ़ रहे हैं विद्यार्थी तो उनको कॉन्सेप्ट होना चाहिए, ना कि रटना चाहिए, है ना। अगर कॉन्सेप्ट है किसी भी सब्जेक्ट का तो निश्चित रूप से उनको सब्जेक्ट समझ में आएगा और जब उनको समझ में आएगा तो वो कॉपी पर उसको लिख भी सकते हैं, ठीक है, और इस तरह से वो बेहतर रिजल्ट कर सकते हैं, सफलता उनको अवश्य।
97.8% ला करके आपने पूरे झारखंड में अव्वल आया, प्रथम आया, तो उसका उसके पीछे राज क्या है? आप आ, किस तरह से आपने पढ़ाई करी जो इस तरह से मतलब आपको इतना बेहतर अंक मिला, किस तरह से आपने मेहनत किया?
मेहनत में कॉलेज का नोट्स वगैरह लगातार रिवाइज़ करते रहते थे। जो सर मतलब बोलते थे वही पढ़ते थे, उनके अनुसार ही चलते थे, सर जो बोलते थे। और घर में भी बड़ी बहन है तो उससे भी मदद मिलता था सब्जेक्ट को समझने में, और सर वगैरह भी थे तो उनसे भी मदद मिला है समझने में।
कोई अदर जगह, कोई और इंस्टीट्यूशन आपने ज्वाइन करी क्या?
इंस्टीट्यूशन ज्वाइन नहीं किए थे, ऑनलाइन क्लासेस के लिए पीडब्ल्यू का कोचिंग ज्वाइन की।
पीडब्ल्यू का कोचिंग। और कोई भी आपके गार्जियंस किस तरह से हेल्प करते थे आपको पढ़ने के दौरान?
लगातार मोटिवेट करते रहते थे गार्जियंस वगैरह भी।
और कुछ कहना चाहेंगे झारखंड के तमाम जनता को?
यही कि पढ़ाई हमेशा करते रहें और कंटिन्यूअस पढ़ाई करते रहें, जिस चीज़ में मन लगता है उन सब्जेक्ट को चुनें और उनमें अपना फ्यूचर बनाएं।
और स्टूडेंट्स को आप किस तरह से मोटिवेट करना चाहेंगे, किस तरह से आप उनको कहेंगे कि वो इस तरह से मेहनत करें, उनको क्या संदेश ऐसा देना चाहेंगे, या किस तरह से आप पढ़ने के लिए उनको प्रेरित करेंगे, क्या कुछ आइडिया बताएंगे जो जिससे स्टूडेंट्स आगे चल करके बेहतर करें प्रदर्शन?
एलेवन ट्वेल्थ का बेसिक बहुत ज़रूरी होता है कोई भी कॉम्पिटिशन लेवल के लिए। तो सबसे पहले N C R T eleven twelfth का पूरा अच्छा से पढ़ाई होना चाहिए और वो उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस वगैरह भी कॉम्पिटिटिव लेवल में उसी से रिलेटेड आता है। तो अगर एलेवन ट्वेल्थ का बेसिक क्लियर है तो किसी भी कॉम्पिटिशन में ईजिली निकाला जा सकता है।
बहुत बहुत धन्यवाद प्रिया। जिस तरह से एक बेटी होने के नाते आज पूरे झारखंड राज्य में नाम की है अपना, हजारीबाग की बेटी होने के नाते कहीं ना कहीं उन तमाम गार्जियन से मेरा अपील है, उन तमाम स्टूडेंट से मेरा अपील है, जिस तरह से प्रिया बिटिया झार झारखंड की बिटिया, हजारीबाग की बिटिया ने इस तरह से मेहनत करी, इस तरह से मेहनत की कि आज पूरे राज्य में इनका नाम है और इन कह सकते हैं कि पूरे राज्य में इनको फॉलो करेंगे जितने भी स्टूडेंट्स हैं एलेवन ट्वेल्थ के, कहीं ना कहीं इस बिटिया की तरह आप लोग भी मेहनत करें और अपने लगातार एम की तरफ फोकस करें, ना कि इधर उधर। आज एलेवन ट्वेल्थ के बहुत सारे बच्चे होते हैं कि पढ़ाई के रास्ते ना चल करके किसी और रास्ते में जाते हैं, तो उन तमाम स्टूडेंट से मैं कहना चाहूँगा कि कहीं ना कहीं फोकस करने की ज़रूरत है स्टडी के ऊपर, क्योंकि जिस तरह से माता-पिता आपको अपने खर्च या फिर कुछ भी बचा करके जिस तरह से आपको पढ़ाने के लिए भेजते हैं तमाम इंस्टीट्यूशंस हजारीबाग या रांची या पटना, तो कहीं ना कहीं अपने गार्जियंस के ऊपर भी खरा उतरे। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.